तेक्निकल सिविल में आपका सुवागत है. भारत डाइनमिक्स लिमिटेट की तरफ से सिविल एंजिनिस के लिए कुछ खासmeeрь करके मिल आज रहें. आज हम इस वीडियो में उनी वीडियो मेघुर starters की बात करेंगे. जो positions पर invitations या advertisement उन्होंने publish किये हैं वो सारे आपके सामने आ जाएगे अब यहां आपको recruitment of GM, HR, DGM, SM, manager, DM, AM in civil और explosive यह आपको सारा एक जो notification है यह दिख रहा होगा आपको इस पर click करना है आप जैसे इस पर click करोगे वैसे आपके सामने एक नया PDF फाइल उपन हो जाएगा इस PDF फाइल में आपको इन vacancies की है इस recruitment की तमाम details जो है वो दे रखी है आप चाहो तो यहाँ पर detail में इसको पढ़ सकते हो शुरुआत में आपको BDL की कुछ basic information दे रखी है आप इसको आराम से पढ़ लीजेगा ठीक है उसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है इनकी जो detail of vacancies है उसकी बात की गई है और उससे पहले आपको इध्यान रख लेना चाहिए कि जो भी eligible और interested candidate होगे वो online apply कर सकेगे 16 July 16th of July 2022 से इनके online application start होगे तो आपको उसका wait करना है इस date को note करना है और आपको इसका accordingly उसको आगे submit करना है ठीक है इसकी 16 July से starting date है और आखरी तारीख है 16 August तो यह दोनों date आपके लिए important है आप बात करते है details of vacancies कि कौन-कौन सी post पर कितनी number of vacancies है उसकी क्या details है तो अगर बात की जाए civil के लिए तो देखिए deputy civil manager जो है यह position है जिसमें vacancy एक है यूँकर unreserved है उनकी अगर salary की बात की जाए तो 80,000 to 220,000 पर मन्त आपको यहाँ पर salary दी जाएगी और उसी के साथ साथ senior manager civil है जिसमें दो vacancies है उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हो deputy manager है civil में उनकी vacancy एक है और उसी के साथ यहाँ पर assistant manager है उनकी vacancies में यहाँ पर एक है भी दे रखिये उसी के साथ यहाँ पर आपको बताया गया है कि qualification क्या है post पर apply करने के लिए अगर essential qualification की बात की जाए तो यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा है deputy general manager civil की first class degree जो आपके पास B.E. या B.E. की degree होनी चाहिए first class degree in engineering और in technology in civil from a recognized university और institution यानि आपके पास एक recognized college या university से जो है first class pass आपके पास एक B.E. की degree होनी चाहिए civil engineering की यह इसमें essential qualification है उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर deputy manager या senior manager की या assistant manager की बात की जाए तो सभी के लिए यह same criteria रहेगा आपके पास एक degree होनी चाहिए चार साल की complete की हुई ठीक है उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर experience की बात की जाए तो आपको यहाँ पर एक अलग से table दे रखा है कि जो deputy general manager civil में है उनकी experience की अगर number of years की बात की जाए तो minimum number of years of executive experience after essential qualification यानि चार साल की degree के बात का आपका एक experience होना चाहिए heavy industry में PSU में जिसमें आपको बताया गया है कि deputy general manager के लिए apply कर रहे हो तो 14 years का उसी के साथ senior manager के लिए apply कर रहे हो civil में तो 9 years का deputy manager civil में apply कर रहे हो तो 5 years का और assistant manager civil में apply कर रहे हो तो आपको दो साल का minimum experience यहाँ पर होना चाहिए यह जो सारे कामकाज है इन में से किसी एक में आपका experience होना जरूरी है यह nature of experience उनका ठीक है तो मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से कितनी vacancies available है educational qualification क्या requirement है और nature of experience यह number of years आपके experience के कितने required है इन BDL के अंदर जो recruitment हो रहे है उनकी different different post के लिए ठीक है उसी के साथ आपको यह आप उसको आराम से पढ़ सकते हो ठीक है चलिए यह आपको उनकी salary और CTC के बारे में कुछ बताया गया आप पढ़ सकते हो उसके साथ साथ यहाँ पर आपको any contract or training industrial vocational apprenticeship consultancy experience will not be taken into consideration यानि इससे पहले जो भी आपका कामकाज या consideration या experience हुआ होगा उसको यह consider नहीं करेगे and applicants who have pursued engineering degree after completion of diploma must mention diploma details in application form यानि जो D2D होते है जो diploma से degree complete किये होते हैं तो उनको diploma की details भी application में पूरी तरह से महाँ पर mention करनी होगी यह बात का आपको ध्यान रखना होगी अब बात करते हैं selection process की तो selection process की अगर बात की जाए civil engineers के लिए तो यह direct recruitment होगा आपका यानि आपको आपकी जो application आपने सब्मीट की होगी उसके detail और data के मताबिक आपको जो है shortlist किया जाएगा और shortlist करने के बाद आपको एक interview के लिए call later भीजा जाएगा आपको by post या email के दौरा ठीक है आपको जो interview के लिए बुला जाएगा और interview के base पर आपका final selection होगा या आपको ध्यान रखना होगा आप अगर civil engineer के तौर पर चाहे वो कोई भी post हो civil engineer के लिए deputy manager हो या फिर assistant manager हो या फिर senior manager हो जो भी civil engineers के लिए post है उनके आपको direct interview होगा interview के base पर आपका final selection होगा और जितने भी shortlisted candidate होगे वो अपनी website पर उनके नाम डिस्प्ले करेगे, आपको उसके accordingly आगे mail से वो रोग communicate भी करेगी, ठीक है, इसलिए आपको mail भी, mail ID भी वही देनी है, जिसको आप regularly use करते हो, और जो आपकी official या अपनी खुद की एक use में हो, ऐसी mail ID आपको देनी है, जिससे आप रोज चेक कर सको चलिए, अब ये pay और perks की कुछ बात है, या आप आराम से पढ़ लिजएगा, उसके बार में जिकरें, उसी के साथ साथ आपको medical standard भी उनके fulfill करने पड़ेगे, medically fitness का certificate भी आपको वहापर देना पड़ेगा, एक छोड़ा सा examination होगा उसका भी, वो भी आपको complete करना पड़ेग और candidate belonging to SCST, PWBD, ex-servicemen, internals, employees are exempted, यानि ये जो category की लोग है, या student होगे, applicant होगे, वो सारे यहां से exempted, यानि उनको fees pay करने की ज़रूर नहीं होगी, ठीके, चलिए, उसके साथ साथ यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा, यह जो आप fees pay करोगे, यह non refundable होगी, इसको आप refund claim नहीं करस्तकोगे, ठीके, यहाँ पर उसके बाद फिर यहाँ general conditions को दे रखे, मैं चाहोगा, यह सभी general conditions को एक बार आप खुद बाखुद पढ़ लीजेगा, और वहाँ पर जानकारी जो भी दे रखी है, उसको आप समझ लीजेगा, अगर आपको समझ नहीं आता, तो Google Translate का इस्तेमाल करके, हिंदी में अनुआद करके उसको पढ़ लीजेगा, ठीके, अब यहाँ पर आपको कुछ mandatory documents के बारे में बताया गया है, कि यह documents आप लोगों के लिए जरूरी है, सबसे पहली बात कि अगर कीजा, तो following documents are mandatory in nature without which candidature of applicant will not be considered, यानि इन documents की बिना आपका जो application है, वो consider नहीं किया जाएगा, सबसे फिर आपको कहा गया है, Delhi signed printout of registration slip generated after successful submission of online application, यानि आप online application भरोगे, उसके बाद आपको एक slip मिलेगी, आपको उसकी printout लेनी पड़ेगी इस साथ में, ठीके, उसी के साथ साथ self-attested copies of the following document, यानि यह जो 8 document आपको दे रखे, या 9-10 document आपक रखनी है, जब आप interview के ले जाओगे, तो आपको साथ में सारे ले जाने है, उसी के साथ यहाँ पर आपको पहला document है, मैं चाहोगा आप आराम से, इत्मिना से, one by one सारे documents पढ़ लीजेगा, लिख लीजेगा, लिख लीजेगा, अगर आप इसमें apply करना चाहते हो, तो यह स आया गया है कि 16 तारिक से online applications start होगे, इसलिए आपको इस date को और इस time को note करना है, और इस date पे आपको इनकी जो official recruitment page है, वहाँ पर जाना है, आपको यहाँ पर देखिए, इस advertisement के नीचे option आजाएगा, online apply करने के लिए, आपको यहाँ से 16 तारिक से application शुरू हो जाएके, तो व important dates है, यह भी आप note कर लीजेगा, इनके अलावा अगर आपको कोई query है, इन vacancies को लेकर, इनकी requirement को लेकर, और किसी चीज़ को लेकर, तो यह आप उनके official email address पर, आप अपनी query को mail करके पूछ सकते हो, ठीके, तो यह था इनकी पूरी updates के बारे में छोटा सा वीडियो, उमीद है, आपको इसके बारे में सारी जानकारी मिल गई होगी, इसे तरह से और भी धेर सारी वीडियो और अपडेट्स आप तक पहुंचते रहेगी, इसलिए आप हमारे इस YouTube चैनल के साथ बने रहेगेगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद